हेलो दोस्तों S P A classes one में आपका स्वागत है। हम आपको LCM के बारे में बता रहे हैं। पिछले क्लास में हमने बताया था, अब की बार उससे कुछ हट कर है, यह भी देख लीजिए। ये क्वेश्चन लिखे हैं, सौ और दो सौ के बीच की संख्या क्या है जो तीन चार पाँच छः से विभाजन के पश्चात, देखिए यहाँ भाषा बदल दिया, उस बार विभाजित होने के बाद था, इस बार विभाजन पश्चात शेष तीन प्रत्येक दशा में बचे। तो शेष तीन प्रत्येक दशा में बचे तो इसका क्या करेंगे, तीन चार पाँच छः, इनका LCM लेंगे साठ हो जाएगा। साठ साठ हमारा सौ और दो सौ के बीच में नहीं है, तो साठ का कोई ऐसा गुणज कीजिए या उसका ऐसा गुणज लीजिए जो सौ और दो सौ के बीच में हो। तो सौ और दो सौ के बीच में ये दो से गुणा करेंगे तो एक सौ बीस हो जाएगा और एक सौ बीस हो जाएगा। तो शेष जो हमारा बचा है वो क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। प्रत्येक दशा में शेष तीन बचे तो एक सौ सत्रह, यही हमारा आंसर होगा बच्चों। देखते रहिए, नोट कर लीजिए। प्रत्येक दशा में शेष तीन बचे तो यहाँ प्लस हो जाएगा, ये गलत हो गया। प्रत्येक दशा में शेष तीन बचे तो यहाँ प्लस हो जाएगा तो एक सौ तेईस हो जाएगा, ये उत्तर आएगा। विभाजन चूंकि शेष दशा में एक बच रहा है, अगर शेष क्रमशः बचता तब वो घटाया जाता, क्रमशः नहीं बच रहा है। तो देखिए अब नोट हो गया इस प्रश्न को। देखिए अगले प्रश्न की तरफ हम चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, इसको भी देखिए। देखिए हम मॉडल बदल कर प्रयास कर रहे हैं कि आपको बताते चलें। यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन ये है, कोशिश कर रहे हैं कि सभी प्रश्नों को हम कुछ न कुछ तरीके से हल कराने की कोशिश करें और आप उसे समझ जाएं। देखिए यहाँ है तीन गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात और पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह का लासपा लासपा क्या है, ये प्रश्न है, आपको इसमें से हल करना है। तो कॉमन मल्टीपल हमने बताया है, कॉमन मल्टीपल आपको ढूंढना है। कॉमन मल्टीपल क्या-क्या मिल रहा है, देखिए कॉमन मल्टीपल में यहाँ पर सात सिर्फ है, तो सात को एक बार लेना है, दो बार नहीं लेंगे। जैसे गुणनखंड करने LCM निकालने पर दो दो बार तीन बार आता है, तो उसी तरीके से है
पाँच।
तो यहाँ दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह, यही हमारा क्या होगा? LCM होगा। समझ में आया? इनमें से हर अंक को ले लीजिए, छोड़ना नहीं है, क्योंकि जो डबल है डबल मत लीजिए, उसको एक ही बार लीजिए। लासप्पा काटने पर पाँच पाँच से काटेंगे तो एक आ जाएगा। एक का माने कुछ नहीं होता, एक का माने ये होता है किसी संख्या में अगर गुणा किया जाए तो उस संख्या में उसका मान अपरिवर्तित रहता है, एक का अर्थ है। अब देखिए अगला प्रश्न यहाँ है, इसी मॉडल के एक और बता दे रहे हैं। देखिए दो गुणे तीन गुणे चार और पाँच गुणे तीन गुणे दो और चार गुणे पाँच गुणे तीन गुणे दो का लासापा क्या है। देखिए अब यहाँ दो यहाँ भी है, दो यहाँ भी है, तीन यहाँ है, तीन यहाँ है, चार यहाँ है। इसका तो कॉमन इसमें मिल रहा है, फिर पाँच तीन दो इसमें मिल रहा है, तो इसका LCM क्या हो जाएगा? दो गुणे तीन गुणे चार गुणे पाँच। अगर मान चाहे तो रख सकते हैं, दो तिहाई छः, छः पचे तीस, इसका LCM कितना आ जाएगा? चार पचे बीस, तीन साठ दूनी एक सौ बीस, इसका LCM एक सौ बीस आएगा। अगर आपको विकल्प ये दिया है दो गुणे तीन गुणे चार गुणे पाँच, तो ये भी सही है और ये भी सही है। अब देखिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन है। प्रश्न संख्या तीन यहाँ, वह छोटी सी छोटी संख्या बताओ, वह छोटी से छोटी संख्या बताओ जो आठ, बारह, पंद्रह और बीस से भाग देने पर शेष क्रमशः शेष क्रमशः पाँच, नौ, बारह और सत्रह बचे। तो हमें यही निकालना है बच्चों। देखिए, आठ, बारह, पंद्रह, बीस, वह छोटी सी छोटी संख्या हमें लेना है। कोई ऐसी छोटी संख्या लें कि जो आठ, बारह, पंद्रह से अगर भाग दिया जाए तो हर हाल में शेष पाँच, नौ, जैसे आठ से भाग दें शेष पाँच, बारह से भाग दें शेष नौ, पंद्रह से भाग दें शेष बारह और बीस से भाग दें शेष सत्रह बचना चाहिए। तो अब इनका LCM ले लीजिए। LCM से पहले जब प्रत्येक दशा में शेष तीन बच रहा है तो पहले घटा दीजिए कि कितना हमारा शेष बच रहा है। अब देखिए, अगर इनको घटाएंगे तो यहाँ सब में शेष तीन तीन बचेगा, इसलिए सब तीन को नहीं लेंगे, एक तीन कॉमन ले लेंगे। जब एक तीन कॉमन ले लेंगे तो एक तीन कॉमन के बाद आप हल कर सकते हैं। LCM करेंगे, LCM से इनको घटा देंगे शेष तीन, पिछले क्लास में बताया गया था। और इनका अगर LCM लेंगे तो साठ आ जाएगा। साठ, बारह, पच्चीस, बीस, पंद्रह, चौके साठ, आठ नहीं, आठ से नहीं कटेगा, इनका LCM एक सौ बीस होगा, आठ से कट जाएगा। माइनस तीन कर दीजिए, जब माइनस तीन कर देंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ सत्रह। यही हमारा आंसर होगा। यह देखते रहिए और समझते रहिए। हमने एक छोटी क्लास लिया है, आपको समझाने का प्रयास किया है, आप समझ जाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न आ रहा है और मैं ये उम्मीद भी कर रहा हूँ कि मेरे द्वारा समझाया हुआ आपको पूरी तरह से आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है तो कमेंट कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में हमें सूचित कर दीजिए कि हमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है कमेंट करेंगे तो हम अगले क्लास में आपको पूरा प्रयास करेंगे। और हमारे सामने जो बच्चे बैठकर पढ़ रहे हैं वो तो बता ही रहे हैं कि हमारी समझ में आ रहा है, तो वीडियो देखने वाले भी ये बताएं कि हमारे समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी करते रहिए और सूचित भी करते रहिए। इसी के साथ आज की क्लास समाप्त होती है। धन्यवाद।